नमस्कार, मैं रोहित कुमार, आप News4Nation देख रहे हैं। इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है दिल्ली से, जहां पर एम्स में आईसीयू में भर्ती Raghuvansh Prasad Singh ने RJD से इस्तीफा कर दिया है। उन्होंने lalu yadav को एक सादे कागज पर इस्तीफा जो है वो भेज दिया है, जिसमें उन्होंने लिखा है कि वो 32 साल तक जो है वो RJD के साथ रहे, लेकिन अब खड़ा रहना संभव नहीं है, लिहाजा वो इस्तीफा दे रहे हैं। उन्होंने सभी को धन्यवाद ज्ञापित किया है। आपको बता दें कि Raghuvansh Prasad Singh पिछले कई महीनों से लगातार नाराज चल रहे थे, आप कभी तेज प्रताप यादव की वजह से तो कभी tejashwi yadav की वजह से, और उनकी नाराज़गी लगातार जो है वो जाहिर होती रही है कई मामलों पर। लेकिन हर बार lalu yadav बीच में इंटरवीन करके उन्हें समझाते थे और उसके बाद वो एक बार फिर से सामान्य हो जाते थे, पार्टी में सक्रिय नजर आते थे। लेकिन पिछले कुछ महीनों से उनकी नाराज़गी लगातार बढ़ती चली गई। आपको बताएं कि Raghuvansh Prasad Singh करीब करीब डेढ़ महीने पहले कोरोना से संक्रमित हुए थे। उसके बाद जब वो स्वस्थ होकर के patna अपने घर लौटे, उसके बाद उनकी नाराज़गी की खबरें सामने आती रहीं। हालांकि RJD ये सफाई देता रहा इस पूरे मामले पर कि वो नाराज़ नहीं है, गार्जियन है, किसी बात को लेकर के थोड़ी नाराज़गी हो सकती है, लेकिन वो पार्टी छोड़ने के बिल्कुल छोड़ने वाले नहीं हैं। लेकिन Raghuvansh Prasad Singh ने जो चिट्ठी लिखी है उसमें उन्होंने साफ लिखा है, आज की तारीख का जिक्र किया है, अपने बारे में जो जगह लिखी है उसका जग, वो जगह है दिल्ली एम्स, जहां पर वो इलाजरत हैं। उसके बाद वो लिखते हैं कि सेवा में राष्ट्रीय अध्यक्ष महोदय, एम्स, रेम्स अस्पताल रांची। उसके बाद वो लिखते हैं कि जननायक कर्पूरी ठाकुर के निधन के बाद 32 वर्षों तक आपके पीछे खड़ा रहा, लेकिन अब नहीं। पा, पार्टी नेता, कार्यकर्ता और आमजन से बड़ा स्नेह दिया, मुझे क्षमा करें, ये लिखा है। और उसके बाद Raghuvansh Prasad Singh के, के दफ्तर का जो दस्तखत है वो है इस, इस पूरी चिट्ठी में। सबसे बड़ी बात यह है कि Raghuvansh Prasad Singh की नाराजगी की तीन चार वजहें रही हैं, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण ये रहा कि वो जगदानंद सिंह के पार्टी के में अध्यक्ष बनाए जाने के बाद थोड़े नाराज हुए, उसके बाद उनकी बात नहीं सुनी जाने लगी, इस बात की नाराजगी उनके अंदर में थी। और जिस तरीके से खबरें आ रही थी कि रामा सिंह जो कि उन्हीं के संसदीय क्षेत्र से आते हैं, उनको RJD में शामिल करा जाना, इन तमाम चीज़ों की खबरों के बाद वो बेहद जो है वो नाराज हुए। उसके बाद उनकी तबीयत जो है वो ख़राब होती रही और उन तमाम चीज़ों के बीच में वो दिल्ली गए और दिल्ली के एम्स में जो है उनका जो है वो इलाज चल रहा था, जहां पर उनकी तबीयत अचानक से बिगड़ी, जिसके बाद उनको वहीं एम्स के आईसीयू में भर्ती कराया गया, जहां से अब ये चिट्ठी सामने आई है जिसमें उन्होंने इस्तीफा दे दिया है RJD से और ये इस्तीफा भेजा है उन्होंने lalu yadav को, जो कि रांची के रिम्स में जो है वो फिलहाल इलाजरत हैं, वहाँ उनको इस्तीफा दिया है और माफ़ी मांगी है। ये साफ कहा है कि 32 साल तक lalu yadav के पीछे रघुवंश बाबू जो है वो खड़े रहे। आपको बताएं कि पार्टी के सबसे सीनियर नेताओं में से एक है Raghuvansh Prasad Singh और वो 32 साल के आसपास के वक्त तक जो है वो लगातार खड़े रहे। और इन तमाम चीज़ों के बीच में बिहार विधानसभा चुनाव से ठीक पहले RJD को लगा है सबसे बड़ा झटका, क्योंकि लालू यादव की गैर मौजूदगी में सबसे सीनियर कोई अगर नेता पार्टी में इस वक्त था जो सक्रिय था वो रघुवंश बाबू थे और जाहिर तौर पर उनके जाने से एक एक बड़ा नुकसान हो सकता है। अब किस तरीके से आगे वो स्टेप आउट करेंगे, कहाँ जाएंगे, क्या चीज़ें होंगी, ये बहुत क्लियर नहीं है। लेकिन नाराज़गी इतनी बढ़ गई कि उन्होंने आखिरकार अपना इस्तीफा लालू यादव को भेज दिया है और साफ कर दिया है कि बत्तीस साल तक वो पूरी निष्ठा से उनके पीछे खड़े रहे, लेकिन अब नहीं रह सकते हैं। उन्होंने अपने वोटर को, जो आम जन है, उन तमाम लोगों को, पार्टी के कार्यकर्ताओं को जो है वो धन्यवाद ज्ञापित किया है और साथ ही लोगों से माफी मांगी है। फिलहाल इतना ही, देखते रहिए News4Nation। नमस्कार।